नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है। आइए चर्चा करते हैं कि आज हमें क्या पढ़ लेना चाहिए था अखबार में और उसमें से क्या निचोड़ निकाल सकते हैं। निचोड़ आपको मिलेगा यूपीएससी अनस्टॉपेबल चैनल पे, तो जरूर वहां पे देखिएगा। आइए चालू करते हैं। तो 17 आने वाली है, 17 को आपको पता है क्या हो रहा है। We are going to have a championship और इस चैंपियनशिप में you get your confidence back, you are trying to see where you stand in that mass, plus lot of things to win, MacBook, iPads, mobile phones, plus some test series, lot of things to win from. तो आपको बस रजिस्टर करना है CMC कोड पर। तो अभी नीचे डिस्क्रिप्शन पे जाइए, लिंक पर क्लिक करिए और आप वहां पे रेफरल कोड डाल के CMC code can register for it और 17 को पहुंच जाइएगा टेस्ट देने के लिए 11 बजे। Plus we have few crash courses that are coming up और ये रफ्तार बैच है आपका जो चालू हो रहा है। ये रफ्तार बैच है आपका जो चल चुका है, हर लगभग 15 दिन पे लॉन्च भी होता है। आप जुड़ सकते हैं इसमें। क्रैश कोर्स है, current affairs, static, everything you get, and the plus point is you get access to all the videos that are there on the channel, on the that app. तो CMC कोड पर आप इसका भी लाभ ले सकते हैं। चलिए एक हो जाए पॉजिटिविटी, और कहा जाता है आत्मदीपो भव। अपना जो कॉन्फिडेंस ढूंढ रहे हैं, मोटिवेशन ढूंढ रहे हैं, वो अपने अंदर ढूंढिए। वो बैठ के यूट्यूब पे रील्स देखकर एक बार तो आ जाएगा और वो लंबा नहीं चलेगा। You should be motivated from inside. You are there, you have your own light inside you, recognize that light and feel it. So you are your own light. That is what is आत्मदीपो भव। आप खुद ही अपने आप के लाइट हैं और उसी को फॉलो करिए। चलिए पहला टॉपिक देखते हैं आज का, सिक्योरिटी इशू से रिलेटेड था, वैसे ऑलरेडी हो चुका है। तो टेरर चार्जेस को इन्वोक किया गया है in a security breach case. जो लोग पकड़े गए हैं उनके खिलाफ टेरर चार्ज को इन्वोक कर दिया गया है। और यूएपीए एक्ट है जो एंटी टेरर लॉ है, यूएपीए एक्ट, उसके तहत जो एंटी टेरर चार्जेस है या फिर टेरर चार्जेस है वो इनके खिलाफ इन्वोक कर दिए गए हैं। And they say that they were actually all coordinating, ये प्री प्लान्ड कॉन्स्पिरेसी थी against the parliament, against the sovereignty, और इसी के खिलाफ अब इनके ऊपर चार्ज लगाया जाएगा। तो अब देखते हैं आगे क्या होगा। बहुत अब हमारे पढ़ने लायक इसमें बचा नहीं है। हाँ, यूएपीए एक्ट है जो हम बार-बार पढ़ने की कोशिश करेंगे। अगला हम इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से देखने की कोशिश करते। European Union agrees to open membership negotiations with Ukraine. तो यूक्रेन के साथ ईयू का मेंबरशिप देने के लिए ओपन हो गया निगोशिएशन। तो ईयू कौन सी कंट्रीज हैं ये जानना जरूरी है, वो यूरो को फॉलो करती हैं ये जानना जरूरी है, और कौन सी कंट्री ईयू की मेंबर नहीं है ये भी जानना जरूरी है। अब आपसे हम नॉर्मली पूछना चाहते हैं, देखते हैं नीचे कमेंट करके बताइएगा कि क्या नॉर्वे यूरोपियन यूनियन का पार्ट है, क्या स्विट्जरलैंड यूरोपियन यूनियन का पार्ट है, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। इससे क्या होगा, हम लोग धीरे-धीरे समझ पाएंगे कि यूरोपियन यूनियन आखिर क्या है, कौन उसका पार्ट नहीं है और क्यों नहीं है, ये भी समझने में आसानी होगी। तो आप जरूर बताइएगा नीचे कमेंट करके।
अच्छा, आज हम एक पढ़ते टॉपिक जो कि मिसलेनियस हमें लगता है, US House launches the Republican impeachment inquiry against Joe Biden. आप इसको मिसलेनियस या फिर कॉन्स्टिट्यूशनल कंपैरिजन के तहत पढ़ सकते थे, constitutional comparison, the comparison of the constitutions. अब इसमें क्या है, दो चीज है। अभी तक ट्रंप बेचारे झेल रहे थे सारा इंपीचमेंट का चार्ज, अब बाइडन के ऊपर भी लग गया है। तो क्यों लग गया है? बेटा इन्वॉल्व है, तो बेटा हो लग तो हो सकता है कि उसके खिलाफ एक एलिगेशन लगा कि ये सब फायदा ले रहा है फालतू का, तो इनके खिलाफ इंक्वायरी बैठाई गई। अच्छा, यहाँ का इंपीचमेंट वर्सेस इंडिया का इंपीचमेंट अलग है। हमारे यहाँ दोनों हाउस से इनिशिएट होता है प्रोसीडिंग, इनके यहाँ से हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स होता है, सीनेट में जाता है बाद में। तो ये सब चीजों को हमको समझना पड़ेगा कि कैसे अपना इंपीचमेंट का प्रोसेस अलग है, और शायद प्रश्न बन सकता है कॉन्स्टिट्यूशनल कंपैरिजन पे, तो याद रखिएगा ये हमें पढ़ना होगा। और कहां आपको पढ़ाया जाएगा आपको पता ना, यूपीएससी अनस्टॉपेबल चैनल पे आ जाइएगा। अगला देखेंगे आज हम मिसलेनियस प्राइस रिलेटेड है, डायरेक्ट क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी पीस प्राइज किसको जा रहा है? दो नाम आपको बता दें, अली अबू अवद और डैनियल बैरनबोम। डैनियल बैरनबोम इन लोग को जा रहा है इंदिरा गांधी अवार्ड। और लगभग इन लोग का जो दोनों का केस है वो इजराइल पैलेस्टीन में पीस बनाने के लिए है, इसलिए इनको दिया जा रहा है। एक पियानिस्ट है और एक एक्टिविस्ट है, वहां पे दोनों ही का चल रहा है माहौल, और they were both trying to have in the ideas of how to bring about peace between Israel and Palestine, इसलिए इनको दिया गया है। बाकी देखते हैं, ये अपने नाम बेस्ड क्वेश्चन है जो आ सकते हैं। अगला है urgent need to control use of e cigarettes says WHO. तो ये हेल्थ का टॉपिक हो गया हमारा, ये हमारा हेल्थ का थीम हो गया है। E cigarettes, they were touted that they are going to reduce the cigarette users, tobacco use कम हो जाएगा। उल्टा होने लगा, लोग ई सिगरेट का आदत पड़ने लगा, और कई जगह कंट्रीज में तो लिमिट है ही नहीं कि कितने एज के बाद आप ले सकते हैं, there is no such limit there. सारी दिक्कतें बढ़ रही हैं, निकोटिन का एडिक्शन इतना तेज हो जा रहा है, तो डब्ल्यू एच ओ ने बोला कि भाई अब इसको बंद करना पड़ेगा, इट शुड बी बैंड। और भारत में तो 2019 में एक्ट आया जिसके तहत हमने इसको बता दिया कोई स्टॉक नहीं करेगा, कोई रखेगा नहीं, कोई यूज नहीं करेगा, फिर भी यहाँ इलीगली चल रहा है। So this is what is going about, आपको इसको बंद करना है। तो क्या नुकसान है ये हम लोग देखेंगे यूपीएससी अनस्टॉपेबल चैनल पे। और आज का सीओपी 28 का एक कवरेज है, क्या आउटकम आया है पॉजिटिव और क्या निगेटिव, हम ये जरूर पढ़ना चाहेंगे कि सीओपी 28 जब खत्म हुआ दुबई में तो कैसा लगा, क्या आउटकम अच्छा रहा है, क्या निगेटिव रहा है, इन सब पे चर्चा करेंगे क्लाइमेट चेंज के दौरान। और ये अभी होगा यूपीएससी अनस्टॉपेबल चैनल पे, तो आपसे मिलते हैं वहीं पे। कुछ अच्छी चीजें भी हैं, कुछ बुरी भी हैं, जल्दी से आपसे वहां मिलते हैं और वहां पे चेक करते हैं क्या क्या हुआ। ये डायरेक्ट क्वेश्चन यहीं से बनने वाला है, आपको बता दें। And that would be all from my side. और जो अभी भी टेलीग्राम से नहीं जुड़े, चंद्रमौली एस आई आर से जुड़ सकते हैं। That would be all, thank you so much, take care, जय हिंद। और आपको बता दें, निरंतरता ही सफलता की कुंजी है, जो निरंतर है वही सफल है। जय हिंद, जय हिंद, ध्यान रखिएगा।